Welcome to my channel friends, thanks for joining. Friends, आज की वीडियो में आप Heavy और और Irregular जो मेंस्ट्रुअल पीरियड्स होते हैं इसको डायग्नोज कैसे किया जाता है, इसकी तशखीस कैसे की जाती है और इसके अलावा डॉक्टर कौन से तरीका इलाज है इसके लिए अपनाते हैं, आज की वीडियो में आप ये जान पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो है सबसे पहले देख पाएंगे। टॉपिक की तरफ आते हैं फ्रेंड्स कि इसको डायग्नोज कैसे किया जाता है, इसकी तशखीस कैसे की जाती है, इसके अलावा इसके टेस्ट क्या होते हैं, तरीका इलाज क्या होते हैं। अगर आपके पीरियड्स हैं वो एबनॉर्मल साइकिल है, एबनॉर्मल मेंस्ट्रुअल पीरियड्स हैं, तो इसके लिए डॉक्टर जो है सबसे पहले खवातीन का जो वो पेल्विक एग्जामिनेशन करते हैं, मुआयना करते हैं। इस टेस्ट में डॉक्टर्स जो होते हैं वो खवातीन के यूट्रस को जो है वो हाथ पर ग्लव्स, जो कि डॉक्टरी ग्लव्स होते हैं, उनको पहनने के बाद जो है वो ये जो ग्लव्ड फिंगर्स होती हैं इसके साथ जो है वो इसको चेक करते हैं कि आया यूट्रस में कोई रसोली या कोई उभार तो नहीं है। और इसके अलावा आपकी मेडिकल हिस्ट्री भी लेंगे, यानी आपसे कुछ क्वेश्चनिंग करेंगे, आपसे सवाल जवाब करेंगे जिनके आपको जवाब देना होंगे। और वो ज़ाहिर बात है अगर आपने अपनी चीज़ों को नोट किया होगा, अपनी जो सिम्टम्स है या आपकी जो कंडीशन है उसमें जो अलामत है, जो कि आप दूसरी वीडियो में भी सुन सकते हैं, और I hope अगर आपको ये कंडीशन है तो ज़ाहिर बात है आपने खुद में भी इन चीज़ों को ऑब्जर्व किया होगा। इन चीज़ों को जब अच्छे तरीके से ऑब्जर्व कर लेते हैं, खुद भी अवेयर होते हैं, बाखबर होते हैं कि आपके सिम्टम्स क्या हैं, then doctor जब आपसे सवाल कर रहे होते हैं तो ज़ाहिर बात है आप ज़्यादा अच्छे तरीके से जवाब दे पाते हैं। तो इसको जब मेडिकल हिस्ट्री भी कहा जाता है। डॉक्टर जब आपकी मेडिकल हिस्ट्री एक तरह से आपसे सवाल जवाब करते हुए जब वो लेते हैं, समझते हैं आपकी कंडीशन को। यानी अगर आप कोई मेडिसिन पहले से किसी हेल्थ कंडीशन की वजह से या पहले कहीं किसी डॉक्टर के पास विजिट कर चुके हैं तो उसकी दी हुई कोई मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं या सप्लीमेंट कोई इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको लाजमी डॉक्टर से जो है वो राब्ता करना चाहिए। यानी जिस डॉक्टर से आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं, जाहिर बात है आप कोई भी मेडिसिन ले रहे हैं, सप्लीमेंट ले रहे हैं, तो आपको लाजमी डॉक्टर से भी राब्ता करना चाहिए। आपकी जो भी कंडीशन हो उसके हवाले से जब आपको डॉक्टर को जो है वो बताना चाहिए, या किसी नए डॉक्टर के पास जा रहे हैं तब भी आपको ये चीज़ें जो है वो लाजमी बतानी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट ये है कि इसके लिए टेस्ट क्या किए जाते हैं, करवाए जाते हैं। सबसे पहला टेस्ट जो किया जाता है वो है पैप स्मीयर, और ये टेस्ट जो है वो आपकी सिम्टम पर डिपेंड हो रहे होते हैं, यानी डॉक्टर को जो आप अपनी सिम्टम्स बताएंगे उसके बाद आपके लिए वो टेस्ट जो है वो डिसाइड करते हैं। तो आपकी जो पहला टेस्ट होता है वो है पैप स्मीयर, यानी फिजिकल एग्जाम जो कि डॉक्टर पहले कर चुके हैं, इसके बाद मजीद टेस्ट होते हैं। इसमें ये टेस्ट है, इस टेस्ट में खवातीन को होने वाले कई इन्फेक्शंस को जो है वो चेक किया जाता है, यानी अगर कोई इन्फेक्शन हो गया तो उसके लिए ये टेस्ट जो है वो करवाए जाते हैं। या फिर ये टेस्ट जो है वो सर्विक्स में जो कैंसरस सेल्स होते हैं, यानी कैंसर वाले जो खुलिये होते हैं उनको चेक करने के लिए भी किया जाता है। यानी दो चीज़ों के लिए किया जाता है, या तो इन्फेक्शन के लिए किया जाता है या फिर कैंसर के कोई सेल्स जो हैं वो अगर बन चुके हैं, सर्विक्स के अंदर अगर बन चुके हैं तो इसको चेक करने के लिए टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट है ब्लड टेस्ट करवाए जाते हैं। ब्लड टेस्ट में ख़वातीन को होने वाली इन कंडीशन को चेक किया जाता है, वो ये हैं। ये ब्लड टेस्ट जो है वो अनीमिया के लिए किया जाता है, जो कि ज़ाहिर बात है ज़्यादा ब्लीडिंग की सूरत में ख़वातीन को ये कंडीशन पैदा हो जाती है, जो कि अनीमिया है, खून की कमी की एक बीमारी होती है, इसको ब्लड टेस्ट के ज़रिए चेक किया जाता है। नेक्स्ट जो कंडीशन चेक की जाती है वो है ब्लड क्लोटिंग प्रॉब्लम, यानी ये चेक किया जाता है कि आया आपको ब्लड क्लोटिंग या खून बनने का जो एक अमल होता है, ब्लड क्लोटिंग की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, यानी खून के लोथड़े बनने के या खून बनने का जो एक अमल होता है उसमें कोई मसला नहीं पैदा हो गया है। और इसके अलावा थायराइड के फंक्शंस को चेक किया जाता है, यानी थायराइड को चेक किया जाता है। ये चेक किया जाता है कि आया थायराइड जो हार्मोन्स है वो सही काम कर रहे हैं या नहीं, इसके लिए ब्लड टेस्ट करवाए जाते हैं। नेक्स्ट है पेल्विक अल्ट्रासाउंड। पेल्विक अल्ट्रासाउंड में अल्ट्रासाउंड के जरिए जो है वो ख़वातीन के जो यूट्रस होता है या ओवरीज होती हैं और जो पल्विस होते हैं, इन एरिया की जो वो तस्वीर ली जाती है जो कि अल्ट्रासाउंड के जरिए ली जाती है। और ये अल्ट्रासाउंड जो है वो डिफरेंट होता है, जो कि गायना डॉक्टर के पास जो अल्ट्रासाउंड मशीन होती है उससे थोड़ी ये डिफरेंट होती है। ये मे बी सेम भी हो सकती है, मे बी फंक्शन डिफरेंट होंगे, लेकिन ये आपके डिफरेंट जगह पे जो है वो टेस्ट किए जाते हैं अल्ट्रासाउंड के जरिए। या ये भी हो सकता है कि जिस गायना डॉक्टर के पास आप गए हैं उनके पास ये सहूलत वहाँ पर मौजूद हो, लेकिन समटाइम ये किसी और जगह से भी करवाए जाते हैं। नेक्स्ट जो टेस्ट किया जाता है एंडोमेट्रियल बायोप्सी। एंडोमेट्रियल बायोप्सी अगर आपके डॉक्टर जो है वो यूट्रस में होने वाले किसी मसले को चेक करना चाहते हैं, यानी अगर यूट्रस में कोई इशू हो गया तो इसके लिए जो है वो डॉक्टर आपके जो है वो एंडोमेट्रियल बायोप्सी करवाने के लिए जो है वो कहते हैं। इस प्रोसीजर के दौरान जो है वो यूटेरियन जो टिश्यूज होती हैं या बाफ्ते जो होती हैं उनका सैंपल लिया जाता है। ये वहाँ से एक तरह से कह लीजिए कि गोश्त का एक लोथड़ा सा लिया जाता है जिनको टिश्यूज कहा जाता है, वो ली जाती हैं ताकि इसको एनालाइज किया जा सके कि आया इसकी वजह क्या है, वजह पता चल सके। नेक्स्ट है डायग्नोस्टिक हिस्टेरोस्कोपी। इस अमल के करने का मकसद जो होता है वो ख़वातीन के यूट्रस के अंदर इस प्रोसीजर के जरिए जो है वो देखा जाता है। इस अमल के दौरान एक लाइटेड ट्यूब जो है वो यूट्रस के अंदर ले जाई जाती है, इसके जरिए यूट्रस को जो है वो देखा जाता है और वहाँ पे मौजूद पॉलिप जो है जो कि यूट्रस में पैदा हो चुका होता है उसको निकाला जाता है और ये हिस्टेरोस्कोपिक प्रोसीजर के जरिए जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट है सोनो हिस्ट्रोग्राम। इस टेस्ट में भी अल्ट्रासाउंड इस्तेमाल किया जाता है। इस टेस्ट में एक फ्लूइड को जो है वो ख़वातीन के यूट्रस में जो है वो इंजेक्ट किया जाता है, यानी इंजेक्शन के जरिए जो है इसको यूट्रस में दाखिल किया जाता है फ्लूइड को, पानी को, ताकि ख़वातीन के जो यूटेरियन कैविटी है, यूटेरियन की जो एक नाली होती है उसकी तसावीर ली जा सके। इन इमेजेस या तसावीर से यूट्रस में मौजूद जो पॉलिपस है या फिर फाइब्रॉइड्स है, यानी दो चीज़ें वहाँ पे पैदा हो सकती हैं, यानी या, यानी या तो ये पॉलिपस होगा या फिर ये फाइब्रॉइड्स होगा। तो इन इमेजेस या तस्वीर के जरिए इस चीज़ का पता चल जाएगा यूट्रस में क्या चीज़ मौजूद है, आया वहाँ पे फाइब्रॉइड्स हो गया या फिर पॉलिपस हो गया। नेक्स्ट है प्रेगनेंसी टेस्ट जो है वो करवाया जाता है। इसके लिए डॉक्टर प्रेगनेंसी टेस्ट करवाने के लिए कह सकते हैं, यानी मजीद जो पीछे टेस्ट हो चुके हैं वो सिम्टम्स पर डिपेंड होते हैं। इसी तरह ये भी सिम्टम अगर आपको लगता है कि कहीं आप प्रेग्नेंट हैं तो जाहिर बात है डॉक्टर आपको जो कि आपके बताने पर ये चीज़ डिपेंड होती है, यानी सिम्टम अगर आपने ये बताए हो कि आपको लग रहा हो या मे बी आप हों तो वो आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करवाने के लिए कह सकते हैं, जो कि ये तमाम टेस्ट जो है वो सिम्टम पर डिपेंड हो रहे होते हैं, जो सिम्टम आप बताएंगे उनके बाद ये टेस्ट वगैरह आपके लिए करवाए जाते हैं। नेक्स्ट है ट्रीटमेंट ऑप्शंस क्या होते हैं। Irregular मेंस्ट्रुअल पीरियड्स होते हैं या फिर हैवी जो पीरियड्स होते हैं, इनके लिए क्या तरीका इलाज जो अपनाए जाते हैं। जो डॉक्टर तरीका इलाज अपनाते हैं, इन तरीका इलाज का इन्हिसार इन बातों पर होता है, यानी ये इस चीज़ पर डिपेंड हो रहे होते हैं। पहली बात, आपकी ओवरऑल जो हेल्थ कंडीशन है उसके बारे में जब वो डॉक्टर पूछते हैं, पूछा जाता है आपसे। नेक्स्ट ये चीज़ देखी जाती है कि मेंस्ट्रुअल जो एबनॉर्मेलिटीज हैं, एबनॉर्मेलिटीज हैं उसकी वजह जो वो कौन सी कंडीशन है, यानी कौन सी बीमारी इसकी वजह है। नेक्स्ट है आपके आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, आपकी जो रिप्रोडक्टिव हिस्ट्री है उसको उसको जब वो मद्देनजर रखा जाता है, यानी आपके बच्चे हैं या नहीं हैं, या आगे अगर प्लान है, फ्यूचर प्लान है कि आप बच्चे पैदा करने चाहते हैं, तो जाहिर बात है जो ट्रीटमेंट सोची जाएगी वो इन, इन बातों को ज़हन में रखकर सोची जाएगी। ये भी चीज़ देखी जाए कि बच्चा पैदा करने के लिए आप बच्चे को पैदा करना चाहते भी हैं या नहीं है, यानी ये सारी बातें आपसे पूछने के बाद, आपका डिसीजन सुनने के बाद आपके लिए ट्रीटमेंट जो है वो सोची जाती है। क्योंकि जाहिर बात है कुछ तरीका इलाज में रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो मुतासर होता होगा, तो उसके लिए जाहिर बात है आपसे पूछना पड़ता होगा, आप, आपका जो फैसला होगा उसके बाद ही डॉक्टर जो है वो डिसाइड करेंगे। नेक्स्ट जो बात मद्देनजर रखी जाएगी वो ये है कि आपके डॉक्टर ये जानने के लिए आपसे सवाल पूछ सकते हैं कि आया आपको कोई बीमारी तो नहीं है, कोई मेडिकल कंडीशन तो नहीं है। जैसे कि मिसाल के तौर पर कुछ अफराद को थायराइड डिसफंक्शन हो सकते हैं, यानी ये जानने की कोशिश करेंगे कि थायराइड की कोई बीमारी तो नहीं है आपको पहले से, क्योंकि जाहिर बात है कुछ अफराद को पहले से कुछ मेडिकल कंडीशन हो चुकी होती है, कुछ लोगों को छोटी एज में हो जाती हैं, कुछ को बड़े होने के बाद, जो कि जाहिर बात है डिफरेंट सिनेरियो होते हैं, डिफरेंट सिचुएशंस होती हैं इंसान की, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस होते हैं इंसान के घरों के हालात होते हैं, उनमें ये चीज़ें जाहिर बात है डाइट वगैरह या समटाइम ये जिनियाती ख़ानदान में ट्रांसफ़र होने वाली बीमारियां होती हैं, तो जाहिर बात है ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं, हिस्ट्री में आपसे पूछी जाती हैं डॉक्टर, ये सारी चीज़ें आप जानने के बाद नेक्स्ट ट्रीटमेंट्स होते हैं आपके लिए। हैवी और जो Irregular Menstrual Periods होते हैं इसके लिए तरीका इलाज में सबसे पहले जब वो मेडिसिन का तरीका मेडिसिन का तरीका इलाज है वो अपनाया जाता है। इस तरीका इलाज में मेडिसिन जो है वो दी जाती है। फर्स्ट टाइप की मेडिसिन जो कि नॉन स्टीरॉइड्स होती है, एंटी इंफ्लेमेटरी होती है, ये मेडिसिन जो है वो दी जाती है। इनका मकसद जो है वो ब्लड जो लॉस होता है, यानी हैवी ब्लीडिंग की सूरत में जो खून का बहाव ज़्यादा हो चुका होता है, खून का नुकसान जो है वो हो चुका होता है, इस लॉस को या नुकसान को जो है वो कम करना जो है वो कम करना इन मेडिसिन का जो है वो काम होता है। नेक्स्ट है आयरन सप्लीमेंट दिए जाते हैं। ये सप्लीमेंट जो है वो अनीमिया खून की कमी की बीमारी के इलाज के लिए जो है वो दिए जाते हैं। जिन खवातीन को जो है वो खून के बहाव की सूरत में अनीमिया की कंडीशन पैदा हो जाती है उनको ये आयरन सप्लीमेंट जो है वो दिए जाते हैं। नेक्स्ट हार्मोन इम्बैलेंस, इसके इलाज के लिए जो है वो हार्मोन रिप्लेसमेंट इंजेक्शन जो है वो लगाए जाते हैं, यानी यहाँ पे मेडिसिन की जगह ये इंजेक्शन लगाए जाते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन के तरीका इलाज में है वो ये है कि ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स दिए जाते हैं। इनको देने का मकसद जो है वो माहवारी के दौरान जो दौरानिया होता है, टाइम पीरियड जो होता है, यानी अगर ज़्यादा दिन हो, जो कि हफ्ते से ज़्यादा दिन तक होता है, इस दौरानिए को, टाइम पीरियड को कम करना जो उनका मकसद होता है। क्योंकि इस कंडीशन की वजह से ख़वातीन में मेंसेस क्योंकि एक हफ्ते से भी ज़्यादा दिन तक रहते हैं, इस मेडिसिन के जरिए इस टाइम को जो है वो कम किया जा सकता है। और पीरियड्स के जो एक साइकिल होता है इसको रेगुलेट करना जो है वो, यानी पीरियड्स का जो एक अमल होता है, इसका जो एक चक्कर होता है, यानी एक साइकिल होता है, यानी हर मंथ जो है वो ख़वातीन को ये अमल जो है वो स्टार्ट होता है, तो इस अमल को बाकायदा करना यानी रेगुलेट करना इन मेडिसिन के ज़रिए जो है वो मुमकिन हो पाता है। यानी टाइम पीरियड यानी दिनों की जो तादाद है इसको भी कम किया जाता है इस दवाई के ज़रिए। इसके अलावा जो एक इरेगुलर कंडीशन होती है, यानी कभी कभार या ज़्यादा दिनों तक जो रहते हैं, यानी जो पीरियड्स होते हैं, यानी इस अमल को जो है वो जो एक नेचुरल अमल है और हर मंथ होता है, इसकी जो इरेगुलर कंडीशन है इसको दूर करना जो है इस मेडिसिन के जरिए जो मुमकिन हो पाता है। नेक्स्ट ये है कि कुछ मेडिसिन जिनका आप इस्तेमाल कर रहे होंगे तो डॉक्टर इन मेडिसिन का जो है अल्टरनेटिव्स होते हैं, इसका जो मुतबादल मेडिसिन होंगे वो आपके लिए जो प्रिस्क्राइब करेंगे, आपके लिए अद्वियात जो आपको रेकमेंड करेंगे। यानी ऐसी मेडिसिन जो कि आपके पीरियड्स के इरेगुलर होने की वजह बन रही हो, यानी आपके मेंसेस के जो एक कुदरती अमल है, एक जो साइकिल होता है जो हर मंथ होता है, इसको जो इरेगुलर कर रही होती है, यानी उसकी वजह से मेंसेस जो है वो ज़्यादा दिनों के बाद आ रहे होते हैं, तो उन मेडिसिन को जो है वो इस्तेमाल उनका बंद करवा के उसकी जगह मज़ीद कोई और अल्टरनेटिव यानी जो मज़ीद कई और मेडिसिन होंगी उनको जो है वो आपके लिए लिखा जाएगा, आपको दी जाएंगी, ताकि जो मेडिसिन जो कि हैवी ब्लीडिंग की वजह बन रही होंगी उन मेडिसिन को जो है वो बंद किया जाए। नेक्स्ट है कि कुछ मेडिकल प्रोसीजर किए जाते हैं, तरीका इलाज जो अपनाए जाते हैं वो है ये वो ये है। सबसे पहला जो तरीका इलाज अपनाया जाता है वो डी एंड सी है। इसकी फुल फॉर्म जो है वो डिलेशन है, डिलेशन एंड क्यूरेटेज है। इस प्रोसीजर, इस अमल के दौरान जब वो डॉक्टर जो होते हैं वो सर्विक्स में और यूट्रस की लाइनिंग टिश्यूज जो होती हैं उनको स्क्रैप किया जाता है, उनको साफ किया जाता है, उनको खुरच कर जो है वो निकाल दिया जाता है, जो कि इस प्रोसीजर में किया जाता है। डी एंड सी का जो एक प्रोसीजर है, ये ट्रीटमेंट या तरीका इलाज है वो सबसे आम और कॉमन किया जाता है, यही प्रोसीजर जो है वो आम किया जाता है। इसकी मदद से मेंस्ट्रुअल जो ब्लीडिंग होती है, इसकी मदद से मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग, माहवारी में बहने वाला जो खून है उसके बहाव को जो है वो कम किया जा सकता है। नेक्स्ट जो तरीका इलाज अपनाया जाता है वो है सर्जरी का। ख़वातीन को होने वाले जो कैंसरस ट्यूमर्स हैं, यानी जिनमें कैंसर ट्यूमर होते हैं, ट्यूमर्स के लिए सर्जरी ज़्यादातर और सबसे आम इस्तेमाल किया जाने वाला आम इस्तेमाल किया जाने वाला अमल है सर्जरी है। ये तरीका इलाज है वो फाइब्रॉइड्स के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये हर किसी के लिए ज़रूरी नहीं होता, यानी इसके लिए ट्रीटमेंट और भी होते होंगे, यानी सर्जरी सबके लिए ज़रूरी नहीं होती है। और इसके अलावा पॉलीपस को ख़त्म करने के लिए हिस्टेरोस्कोपी की सर्जरी, ये हिस्टेरोस्कोपी जो है ये भी एक सर्जरी का अमल है, इसको इख्तियार किया जाता है पॉलीपस को ख़त्म करने के लिए। नेक्स्ट जो तरीका इलाज अपनाया जाता है वो है एंडोमेट्रियल एब्लेशन। ये तरीका इलाज है वो ऐसी ख़वातीन के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिनके लिए मेडिसिन का तरीका इलाज है वो काम नहीं करता। यानी सबसे पहले मेडिसिन ही इस्तेमाल करने के लिए कहा जाता है, लेकिन जब मेडिसिन से इम्प्रूव नहीं हो पाती हैं तो then उनके लिए जो तरीका इलाज अपनाया जाता है वो एंडोमेट्रियल एब्लेशन है। यानी अद्वियात से अगर हैवी ब्लीडिंग या उससे मुतल्लिका जो दूसरी अलामत जो होती हैं जो कि ख़वातीन में होती हैं, अगर कम ना हो रही हो तो फिर ऐसी ख़वातीन के लिए ये तरीका इलाज एंडोमेट्रियल एब्लेशन एब्लेशन जो है इख्तियार किया जाता है। इस प्रोसीजर में डॉक्टर यूटेरियन लाइनिंग को जो है वो ख़त्म करते हैं। इस तरीका इलाज से माहवारी में होने वाली जो हैवी ब्लीडिंग होती है इसको कम करना इसका मकसद होता है। या फिर इस तरीका इलाज के बाद ख़वातीन को बिल्कुल भी हैवी ब्लीडिंग नहीं होती, यानी या तो कम हो जाती है या फिर ये बिल्कुल मुकम्मल तौर पर हैवी ब्लीडिंग होना जो है वो ख़त्म हो जाता है, यानी नॉर्मल पीरियड्स जो हो जाते हैं और ऐसा इस अमल के ज़रिए मुमकिन हो पाता है। नेक्स्ट जो तरीका इलाज अपनाया जाता है वो है एंडोमेट्रियल रिसेक्शन। ये भी सर्जरी का एक अमल है। इस प्रोसीजर में भी यूटेरियन लाइनिंग को जब वो ख़त्म किया जाता है, यानी पहली भी जो सर्जरी थी उसको भी ज़ाहिर बात है ख़वातीन की कंडीशन के बाद डिसाइड किया जाता है आया उनके लिए वो तरीका इलाज अपनाया जाए या ये वाला। तो इस तरीका इलाज में यूटेरियन लाइनिंग को जो है वो ख़त्म किया जाता है। इस तरीका इलाज के ज़रिए यूटेरियन लाइनिंग को जो है वो ख़त्म किया जाता है। इस प्रोसीजर के बाद आपकी फ्यूचर प्रेगनेंसी के जो चांसेस होते हैं वो कम हो जाते हैं, यानी एक तरह से ये इसका साइड इफेक्ट्स हैं, इसका ड्रॉबैक है इस तरीका इलाज का कि इसके बाद ख़वातीन के चांसेस जो हैं वो कम रह जाते हैं हमला होने के लिए, प्रेगनेंसी के लिए। लेकिन अगर आप मज़ीद बच्चे पैदा करना चाहते हैं तो इस प्रोसीजर को करवाने से पहले अपने लिए आपको कई और दूसरे जो ट्रीटमेंट ऑप्शंस होते हैं उनको कंसीडर करने का जो है वो सोचना चाहिए, या अपने हस्बैंड से जो है वो मशवरा लेना चाहिए और अपने डॉक्टर से जो है वो लाजमी इस हवाले से बातचीत करना चाहिए, आपको डिस्कस करना चाहिए, ज़रूर डिस्कस ज़रूर करना चाहिए। और अगर आप बच्चा पैदा नहीं करना चाहती हैं तब आप इस तरीका इलाज को जो वो अपना सकते हैं, इख्तियार कर सकते हैं। या फिर समटाइम एक और केस जो है देखा गया है कि बहुत सारे अफराद के लिए जो है वो इस तरीका इलाज को अपनाने की उस वक्त भी ज़रूरत होती है जब दूसरे तरीका इलाज काम ना कर रहे हो। सेकेंडली अगर ख़वातीन के लिए लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन हो तो इस सूरत में भी इन चीज़ों को जो है वो इख्तियार किया जाता है। वो ज़ाहिर बात है बहुत सीवियर केस होते हैं या फिर ये रेयर चांसेस होते हैं इन चीज़ों को करने के, लेकिन ये सिचुएशंस भी देखी गई हैं। नेक्स्ट जो तरीका इलाज अपनाया जाता है वो है हिस्टेरेक्टोमी। ये एक सर्जिकल अमल है, प्रोसीजर है। इस अमल के जरिए ख़वातीन के यूट्रस और सर्विक्स को जो है वो निकाल दिया जाता है। इसके अलावा ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर आपकी ओवरीज को जो है इसको भी निकाल देते हैं। इसकी वजह से ख़वातीन में प्री मेच्योर मेनोपॉज की कंडीशन जो है वो पैदा हो जाती है। प्री मेच्योर मेनोपॉज की कंडीशन जो है वो पैदा हो जाती है, जो कि एक ऐसी कंडीशन है जिसमें ख़वातीन की माहवारी मेंसेस जो है, ख़वातीन की जो माहवारी है मेंसेस हैं वो कुदरती तौर पर बंद हो जाते हैं। और इसके अलावा हिस्टेरेक्टोमी का जो प्रोसीजर होता है, अमल होता है, ऐसी ख़वातीन के लिए ऐसी ख़वातीन के लिए इख्तियार किया जाता है, अपनाया जाता है जिनको फाइब्रॉइड्स या फिर कैंसर का मसला हो। इसके अलावा ये तरीका इलाज है वो ऐसे लोगों के, ऐसी ख़वातीन के लिए भी इख्तियार किया जाता है जिनको एंडोमेट्रियोसिस की कंडीशन हो, इसके लिए जो है वो इस तरीका इलाज को अपनाया जाता है। लेकिन ये इसी सूरत में अपनाया जाता है जब एंडोमेट्रियोसिस जो है किसी और तरीका इलाज से जो है वो ठीक ना हो रहा हो, यानी इसके लिए भी ट्रीटमेंट होगी, डिफरेंट तरीका इलाज होंगे, लेकिन अगर वो ट्रीटमेंट काम ना कर रही हो तो ये तरीका इलाज फिर इसके लिए अपनाया जाता है। यानी जब ठीक ना हो रहा हो तब इसके लिए जो है वो हिस्टेरेक्टोमी का प्रोसीजर जो है वो अपनाया जाता है, इख्तियार किया जाता है। ऐसी ख़वातीन जिनको एंडोमेट्रियोसिस की बीमारी होती है, हिस्टेरेक्टोमी का जो प्रोसीजर करवाने की सूरत में ऐसी ख़वातीन को जो नुकसान होता है या इसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, ड्रॉबैक है इसका, इस प्रोसीजर का, ऐसी ख़वातीन जिनका ये प्रोसीजर होता है उसकी वजह से ये औरतें जो वो बच्चे पैदा करने की जो सलाहियत होती है उससे महरूम हो जाती हैं, जो कि अनफॉर्चुनेट बात है। लेकिन ज़ाहिर बात है ये चीज़ें भी आपके जान को बचाने के लिए, आपको इस कंडीशन से बचाने के लिए जो वो तरीका इलाज इख्तियार किए जाते हैं, जो कि साइंस जो कि साइंस की ईजादात के बाद जो वो इख्तियार किए जाते हैं। लेकिन इन प्रोसीजर से पहले ज़ाहिर बात है इंसान का डिसीजन खुद का भी होता है, यानी ये खुद भी फैसला करते हैं कि कौन सा तरीका इलाज वो अपना सकते हैं या अपनाना नहीं चाहते, यानी ये टोटली इंसान पर डिपेंड होता है। और सेकेंडली जो जो दूसरी कंडीशन पैदा होती है कि समटाइम लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन हो जाती है, देन डॉक्टर को ज़ाहिर बात है प्रोसीजर जो है वो करने पड़ते हैं, जिसके लिए ज़ाहिर बात है ऑपरेशन के लिए घर वालों से इजाज़त भी ली जाती है, साइन वगैरह करवाए जाते हैं, जो कि ज़ाहिर बात है कंडीशन पर डिपेंड होती हैं चीज़ें, लेकिन हकीकत है ये सब चीज़ें हैं। तो आई थिंक इसलिए शायद हम बहुत सारे इंसान इस बात के लिए दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला सबको जो है वो बीमारी से महफूज रखे। यानी इस तरह की कंडीशन हम इंसानों की होती है, हम दुआ मांगते हैं, बट क्या किया जा सकता है, इंसान फ़ानी है। तो आई थिंक हम में से बहुत सारे लोगों को ये चीज़ें होती हैं, कंडीशन होती हैं, जो कि फैक्ट है, बिटर रियलिटी है। आप इस फैक्ट के बारे से क्या सोचते हैं, समझते हैं, प्लीज़ कमेंट में लिखकर जरूर शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा अगर आप टॉपिक के बारे से कोई सवाल है आपका, प्लीज़ कमेंट में लिखकर जरूर शेयर कीजिएगा। और फ्रेंड्स आज का टॉपिक आपके लिए इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग रहा तो प्लीज़ मजीद अवेयरनेस और आगाही के आगे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ मेरी वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा। अगर कोई बात सीखने को मिली है, कोई बात आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।